तो आज हम रिव्यू कर रहे हैं और पूरी और सही जानकारी दे रहे हैं डीको आई Ear Drops के बारे में, जिसे हम chloramphenicol and betamethasone sodium phosphate eye ear drops के नाम से भी जानते हैं। तो इस ड्रॉप्स के बारे में हम जानेंगे कान और आँख की कौन-कौन सी समस्या होने पर इसे यूज़ किया जाता है, डॉक्टर सजेस्ट करते हैं, इसे यूज़ करने का सही तरीका क्या होता है, इसे यूज़ करने के बाद कौन-कौन से साइड इफेक्ट हो सकते हैं, ये पूरी जानकारी आपको इस वीडियो में मिलने वाली है। तो वीडियो को इसकी बिल्कुल मत करना। तो डीको आई Ear Drops में कितना है दम, क्या है कम, सब बताएंगे हम। आइए वीडियो को शुरू कर लेते हैं। तो सबसे पहले हम इस ड्रॉप्स के बारे में आपको बहुत ही महत्वपूर्ण और ज़रूरी जानकारी दे देते हैं। आपको बता दें कि कान और आँख हमारे शरीर का बहुत ही महत्वपूर्ण अंग होते हैं। तो हमें हमारे आँख और कान का कोई नुकसान ना हो, हमारे इन अंगों को कोई नुकसान ना हो, इसलिए इस ड्रॉप को कभी भी डॉक्टर की सलाह के बिना इस्तेमाल ना करें और बच्चों की पहुंच से दूर रखें। बच्चे गलती से भी अपने मुंह में इसे ना डालें, इसका ड्रॉप ना लें, वरना उन-, उनके लिए बहुत ही हानि हो सकती है, बहुत ही ज़्यादा नुकसान हो सकता है, उनकी तबीयत बिगड़ सकती है। आइए अब बात कर लेते हैं इस ड्रॉप में यूज़ होने वाले साल्ट कंपोजिशन के बारे में। तो इसके अंदर Chloramphenicol और बीटामेथासोन सोडियम फॉस्फेट होता है। बात कर लेते हैं कि इसको किस तरीके से कौन-कौन सी समस्या होने पर यूज़ किया जाता है। तो मुख्य रूप से डीको ड्रॉप का यूज़ कान और आँख की अलग-अलग तरीके की समस्याओं को ठीक करने के लिए किया जाता है। तो आइए सबसे पहले बात कर लेते हैं कान में होने वाली समस्याओं के बारे में। तो जैसे कि किसी के कान में दाने हो जाते हैं या कभी जाने अनजाने में कान को किसी सींक के द्वारा खुजा लेने के बाद जख्म हो जाता है या किसी तरीके के इन्फेक्शन से कान में पस पड़ जाता है और कान में दर्द भी होने लगता है। ऐसी कान की समस्याओं को होने पर डॉक्टर इसे सजेस्ट करते हैं और ये बहुत ही लाभदायक ड्रॉप होता है। अब बात कर लेते हैं आँखों की समस्याओं के बारे में। तो जैसे आँखों में एलर्जी हो जाती है या आंखें हमेशा लाल रहने लगती हैं, आंखों में खुजली होने लगती है या आंखों में जलन या चुभन होने लगती है, ऐसी कोई भी समस्या आंखों की होती है तो इस ड्रॉप को सजेस्ट करते हैं डॉक्टर, बहुत ही लाभदायक होता है। बात करते हैं साइड इफेक्ट की, तो मुख्य रूप से इसका कोई साइड इफेक्ट देखने को नहीं मिलता है। यूज़ की बात करें तो कान में एक बूंद दिन में 4 बार डाल सकते हैं, आंखों में रात में ही डालें, ज़्यादा से ज़्यादा एक बूंद डालें और सोने से 30 मिनट पहले डाल लें। तो हमारे द्वारा दी गई जानकारी Deco Drops के बारे में आपको कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताएं। मिलते हैं अगले नए वीडियो में नई जानकारी के साथ। हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें, क्योंकि हम अपने चैनल पर सभी तरीके की दवाइयों के बारे में अच्छी-अच्छी जानकारी लेकर आते रहते हैं, रिव्यू करते रहते हैं। Thank you so much.